बीएससी पार्ट फ़र्स्ट का प्रैक्टिकल जानते हैं कैसे होता है 2023 के लिए यूनिवर्सिटी ऑफ़ राजस्थान के लिए। ये एग्ज़ाम चार घंटे तक होता है, मैक्सिमम 50 मार्क्स का होता है और कम से कम 18 मार्क्स इसमें लेके आने होते हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे रेगुलर और एक्स स्टूडेंट दोनों के लिए। जो फ़र्स्ट क्वेश्चन आएगा वो आएगा एनाटॉमी से। एनाटॉमी में लीच और अर्थवर्म का किसी भी सिस्टम पूछा जा सकता है, छः नंबर का होगा और एक्स स्टूडेंट के लिए पाँच नंबर का। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन आएगा परमानेंट स्लाइड प्रिपरेशन के लिए। ये चार नंबर का क्वेश्चन होगा और एक्स स्टूडेंट के लिए सेवन मार्क्स का होगा। थर्ड क्वेश्चन आएगा सेल बायोलॉजी एंड जेनेटिक्स से। इसके दो पार्ट होंगे और दोनों जो क्वेश्चन होंगे इसके फोर प्लस फोर के होंगे और एक्स स्टूडेंट के लिए सिक्स प्लस सिक्स के होंगे। Question number four developmental biology से होगा, ये छः नंबर का होगा। पांचवा सवाल जो होगा ये सेकंड कॉपी में होगा, स्पोर्टिंग कॉपी जिसको बोलते हैं, आठ स्पोर्ट करने होंगे, हर स्पोर्ट दो नंबर का है और वाइवा वोस आपका पाँच नंबर का होगा और क्लास रिकॉर्ड पाँच नंबर का। तो इस तरह से मिलाकर टोटल पचास नंबर का आपका प्रैक्टिकल होता है।
आइए अब सिलेबस में देखते हैं यूनिवर्सिटी का जो सिलेबस दिया हुआ है, इसमें किस तरह से हमारे क्वेश्चंस आते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एनाटॉमी की। एनाटॉमी में आपको डिसेक्शन करना पड़ेगा या तो अर्थवर्म का या फिर लीच का। यहाँ पर कुछ सिस्टम्स दिए गए हैं जैसे कि alimentary canal, reproductive system and nervous system. इनसे ही ज़्यादातर क्वेश्चंस आते हैं। चार नंबर आपको डाइसेक्ट करने के मिलेंगे और दो नंबर आपको फाइल में डायग्राम बनाने के मिलेंगे। आपके पास जो एग्जाम की कॉपी मिलेगी उस कॉपी में आपको इसका डायग्राम बनाना है और आपको डाइसेक्ट करके और लेबल करके परफॉर्म करके दिखाना है। परफॉर्म करने के चार मार्क्स हैं और कॉपी में लिखने के, डायग्राम बनाने के दो मार्क्स मिलेंगे आपको। सेकंड क्वेश्चन जो मिलता है वो मिलता है study of the following through permanent slide preparation. जब आपको परमानेंट स्लाइड बनानी है तो उसके आपको मिलेंगे, जैसा कि अभी आपको वीडियो में पहले बताया था। और यहाँ पर आपको कुछ मटेरियल अवेलेबल करवाए जाएँगे जो कॉमनली लैब में अवेलेबल मटेरियल होते हैं, जैसे कि sponge, spicule, fibres, gemmule, hydra, parapodium of Nereis and Heteronereis, Obelia colony and medusa. कुछ ये आपको मटेरियल्स जनरली प्रोवाइड करवाए जाते हैं और आपको फिर यहाँ पर सिंगल स्टेनिंग मेथड से या डबल स्टेनिंग मेथड से आपको इनकी स्लाइड बना के दिखाना है। जो थर्ड थर्ड क्वेश्चन आपको मिलेगा वो मिलता है सेल बायोलॉजी से। सेल बायोलॉजी का जो सबसे कॉमन प्रैक्टिकल है वो होता है माइटोसिस का। तो आपको ओनियन रूट टिप में आपको माइटोसिस की कोई स्टेज वहाँ पर परफॉर्म करके दिखानी पड़ेगी। एग्जाम में आपको क्वेश्चन मिलेगा कि जैसे आप प्रॉपर, जैसे कि आपको प्रोफेज या फिर मेटाफेज स्टेज दिखानी है। सेकंड क्वेश्चन आपको ये भी दिया जा सकता है।
कॉकरोच या फिर ग्रास होपर में, या फिर जो मैमेलियन आरबीसी होती है उसमें परमिएबिलिटी का प्रैक्टिकल दिया जा सकता है, या जायंट क्रोमोसोम्स का प्रैक्टिकल दिया जा सकता है आपको। फिर जो अगला क्वेश्चन आता है वो आता है जेनेटिक्स से। इसमें जो मेनली आता है ड्रोसोफिला पे मेल एंड फीमेल का आइडेंटिफिकेशन, वाइल्ड एंड म्यूटेंट का आइडेंटिफिकेशन, या फिर इसका जो लाइफ साइकिल होता है कॉमन उसके बारे में, या फिर जो परमानेंट प्रीपेयर्ड स्लाइड होती है इनके सेक्स कॉम की और स्लाइड सलाइवरी ग्लैंड की क्रोमोसोम की आपको वो स्लाइड। और जो सबसे अच्छा प्रैक्टिकल है वो होता है ब्लड ग्रुप आइडेंटिफिकेशन का, या आपको कोई न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स दी जा सकती हैं। जो ब्लड ग्रुप का प्रैक्टिकल होता है, जैसे कि आपको अपना ब्लड ग्रुप उसमें चेक करके बताना होता है कि कौन सा ब्लड ग्रुप है, तो ये सवाल भी अच्छा है। डेवलपमेंटल बायोलॉजी में आपको चार्ट या फिर स्लाइड दी जा सकती हैं, मॉडल्स दिए जा सकते हैं किसके, फ्रॉग या टोड के, और आपको इनका फिर क्वेश्चन वहाँ पर आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा और उसके बारे में आपको कमेंट्स करने होंगे, डायग्राम बनाना पड़ेगा और उसके बारे में डिस्क्राइब करना होगा। और जो हम बात करें फिर इसी में का जो अगला क्वेश्चन मिल सकता है इसमें कि जो चिक एम्ब्रियो होता है अपने पास, उसकी जो चार्ट या स्लाइड या फिर जो मॉडल्स होते हैं विभिन्न घंटों की अवस्थाओं के, या फिर जो उसकी फीटल मेम्ब्रेन्स होती हैं उनके बारे में आपको क्वेश्चन दिया जा सकता है। अब एक बार हम कॉमन जो सिलेबस है अपना एक बार ये पूरा डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम आपको एक सैंपल पेपर और दिखाएंगे कि एग्जाम में आपको पेपर इस तरह से मिलता है। यहाँ पर आपको स्पोर्टिंग के लिए जो आपके सिलेबस में शामिल है प्रोटोजोआ से, प्रो पोरीफेरा से, सिलेंट्रेटा से, टीनोफोरा से, प्लेटीहेलमिन्थीज से, आपके जो सिलेबस में है आपके एग्जाम में वही आएंगे, आपको सिर्फ यही स्टडी करके जाने हैं, इनके अलावा आप दूसरे नहीं पढ़ें, इनके बारे में आप अच्छे से पढ़ के जाएं। एनेलिडा के होंगे आपके पास नेरीज, हेटेरोनेरीज, एरेनिकोला, पोंटोबडेला, पोलीगोरस, पोलीगोर्डियस, इस तरह से आपको बहुत सारे स्पोर्टिंग मटेरियल्स दिए जा सकते हैं स्पेसिमेन लैब में। आपको आइडेंटिफाई करके लिखने होंगे उनके बारे में जो आपकी स्पोर्टिंग कॉपी होती है उसके बाद उसके अंदर। हाँ, आपको माइक्रोस्कोप के बारे में भी पूछा जा सकता है, क्वेश्चन मिल सकता है वहाँ पर आपको। वैसे क्वेश्चन तो नहीं मिलेगा लेकिन आपको स्पोर्टिंग में माइक्रोस्कोप रखा जा सकता है, वहाँ पर आपको इसके डायग्राम के बारे में बताना होगा। और ये अपना जो एक कॉमन सिलेबस है आप एक बार इसको अच्छे से देख लीजिए। और अब हम बात करते हैं अपने एक सैम्पल पेपर के बारे में कि एग्जाम में आपको पेपर इस तरह से मिलेगा और आपको इस तरह से वहाँ पर डिस्क्राइब करना है।
अब यहाँ पर एक सैम्पल पेपर हम देखते हैं, जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन आपको मिलेगा, dissect the given animal and expose its nervous system. तो यहाँ पर जो लीच मैंने लिखा हुआ है ये वहाँ पर लिखा हुआ नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि आपको एनिमल दिया जाएगा और आपसे बस उसका नर्वस सिस्टम या फिर कोई भी सिस्टम पूछ लिया जाएगा। तो वहाँ पर आपको खुद से आइडेंटिफाई करना है कि आप, क्योंकि आपके सिलेबस में लीच है या अर्थवर्म है, तो आप इन दोनों को अच्छे से आइडेंटिफाई कर सकते हो।
आपको यहाँ पर उसका डाइसेक्शन करना है, लेबल करना है और उसका नीट एंड क्लीन और लेबल्ड डायग्राम बनाना है। कॉपी में आपको डायग्राम बनाने के टू मार्क्स मिलेंगे और आपको डाइसेक्ट करने के मिलेंगे फोर मार्क्स। इस तरह से जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो टोटल सिक्स मार्क्स का होगा। जो सेकंड क्वेश्चन होगा वो होगा make a permanent slide of the given material. आपको कुछ भी मटेरियल दिया जा सकता है, जैसे ये जो क्वेश्चन है ये इसमें पहले के सिलेबस का था ये, तो आपको इसमें क्या, जैसे कुछ भी दिया जा सकता है, जैसे कि आपको स्पॉन्ज के स्पिक्यूल्स दिए जा सकते हैं, स्पॉन्ज के जेम्यूल्स दिए जा सकते हैं, नेरिज या हेटेरोनेरिज के पैरापोडियम दिए जा सकते हैं, या फिर हाइड्रा दिया जा सकता है। आपको उसका डायग्राम बनाना है अपनी प्रैक्टिकल की कॉपी में और आपको उसमें डायग्राम बनाना है, साथ में उसकी विशेषताओं के बारे में लिखना है, कमेंट्स करने हैं उस पर, और आपको कॉपी में जो करने का मिलेगा वन मार्क्स और आपको स्लाइड बनाने के मिलेंगे थ्री मार्क्स। तो परफॉर्म करने के मिलेंगे आपको थ्री और आपको डायग्राम बनाने के मिलेंगे कमेंट्स करने के वन मार्क्स। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर थ्री आएगा वो होगा कि आप एक prepare a slide of the given material and identify the cell division stage. यहाँ पर कुछ और क्वेश्चन भी मिल सकता है क्योंकि मैं यहाँ पर एक सैंपल पेपर की बात कर रहा हूँ। तो जैसे क्वेश्चन ये मिलता है बच्चों की prepare a slide of given material and identify the cell division stage, draw diagram and comment. तो जैसे एक बैच में बीस स्टूडेंट बैठते हैं तो उसमें जो seat number one three five seven nine eleven इस तरह से करके जो हैं उनको जैसे पैकाइटिन की स्टेज दे दी गई, या फिर जिनका टू फोर सिक्स एट करके है उनको डाइकाइनेसिस की स्टेज दे दी गई। तो आपको उसमें आइडेंटिफाई करना है और उस डिवीजन, उस जो सेल डिवीजन की जो स्टेज है उसके बारे में आपको डिस्क्राइब करना है, कॉपी में इसका डायग्राम बनाना है। कॉपी में लिखते समय एक बात का खास तौर से ध्यान रखें कि जैसे आपकी ये कॉपी है और इसमें एक पेज ये है एक साइड का और दूसरी साइड का ये है, आप डायग्राम इसमें यहाँ पर बनाएं और लिखें यहाँ पर। ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पे डायग्राम बना रहे हैं और यहाँ लिख रहे हैं, आपने फाइल में क्या वैसे नहीं करना है। एक बार मैं आपको फिर से समझा देता हूँ। जैसे आपकी ये कॉपी है तो आपका ये पेज है, तो आप यहाँ पे डायग्राम बना के नीचे उसके बारे में लिखना है। आपका क्वेश्चन मान लीजिए कि अगले पेज में यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, तो आप नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से शुरू करने की बजाय उसको अगले पेज से शुरू कीजिए। फिर इसी में जो सेकंड पार्ट है, identify the blood group of your own blood, write procedure and result. आपको ब्लड ग्रुप अपना आइडेंटिफाई करना है, आपको वो किट दे दी जाएगी उसकी हेल्प से, और फिर आपको अपनी कॉपी के अंदर उसकी प्रोसीजर लिखनी है, रिजल्ट लिखना है। यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना, कॉपी में ऑब्जेक्ट जो हेडिंग होती है ये हेडिंग नहीं डालनी है आपको, क्योंकि ये तो आपको क्वेश्चन दिया गया है। बहुत सारे बच्चे यहाँ पर गलती कर देते हैं, ऑब्जेक्ट यानी कि उद्देश्य लिख देते हैं, ये आपको नहीं लिखना होता है।
और जो क्वेश्चन नंबर फोर है, जैसे दिया हुआ है कि identify the developmental stage O and comment upon it, also draw a well labelled diagram of the same. जैसे मान लीजिए कि वो क्वेश्चन ऐसे दिया हुआ है कि आपको एक स्लाइड दी गई है और आप इसको आइडेंटिफाई कीजिए और इसका डायग्राम बनाइए। जैसे कि वो स्लाइड दी हुई तो उसका स्टेज जो है हाइड कर दी जाती है। जैसे वो यहाँ पर दी हुई है क्वेश्चन में 48 आवर्स चिक एम्ब्रियो, जो मुर्गी का जो भ्रूण होता है उसकी 48 घंटे की अवस्था की स्लाइड है, तो आपको उसे आइडेंटिफाई करना है, उसका डायग्राम बनाना है कॉपी में और उसके बारे में कमेंट्स लिखने हैं। और ये क्वेश्चन जैसे यहाँ पर कितने नंबर का है, छः नंबर का है, क्योंकि डेवलपमेंटल बायोलॉजी से है। ये मैं बात कर रहा हूँ अभी जो रेगुलर जो स्टूडेंट होते हैं उनके लिए। जो अगला क्वेश्चन आता है ये करना होता है स्पोर्टिंग का, क्योंकि आपको पता है कि आपको दो कॉपी मिलती हैं, एक तो मेन कॉपी और एक मिलती है आपको स्पोर्टिंग कॉपी। तो स्पोर्टिंग कॉपी जो होगी आपको उसमें स्पोर्ट करने हैं और एक पेज पे आपको एक ही स्पोर्ट करना है। जैसे आपकी ये कॉपी है तो एक दो पेज हो गए इसमें, तो यहाँ पर आप जैसे एक स्पॉट नंबर वन, यहाँ पर स्पॉट नंबर टू। ऐसे मत करना कि यहाँ पर ख़त्म हो गया पहला स्पॉट तो सेकंड यहीं से शुरू कर दिया, क्योंकि आपकी पेज कॉपी में काफ़ी पेज होते हैं, इसलिए एक पेज पे एक ही स्पॉट करें। स्पॉट करने का तरीका क्या होता है, ये जैसे आपकी कॉपी है तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ऊपर क्या लिखना है, स्पॉट नंबर वन या टू। जैसे ये कॉपी है आपकी, तो ऊपर सबसे पहले आपने यहाँ पे लिख दिया कि स्पॉट नंबर क्या है, वन या टू, जैसे वन है। उसके बाद सबसे पहले इसमें आपको हेडिंग लगानी है आइडेंटिफिकेशन, यानी कि पहचान। इसमें आप लिखोगे कि गिवन मटेरियल is या गिवन स्लाइड is या गिवन इंस्ट्रूमेंट is, कि दिया गया प्रादर्श यहाँ पर क्या है, कि जैसे पहला यहाँ पर पैरामीशियम दिया हुआ है तो आप क्या लिखोगे कि दी गई स्लाइड किसकी है, पैरामीशियम की है। यहाँ पर आपको डायग्राम बनाना है और सबसे नीचे उसके क्या लिखने हैं, कमेंट्स। कमेंट्स आपके तीन चार कमेंट हों, इससे ज़्यादा नहीं हो, क्योंकि दो नंबर का आपका स्पोर्ट है एक, तो उसमें आपका डायग्राम बनाने का, आइडेंटिफाई करने का और कमेंट्स करने के तीनों के नंबर मिलते हैं। एक स्पोर्ट के लिए आपको मैक्सिमम थ्री मिनट्स का टाइम दिया जाता है, तो टोटल आठ स्पोर्ट के लिए आपको चौबीस मिनट दी जाती हैं और तीन मिनट एक्स्ट्रा दी जाती हैं, कोई स्पोर्ट छूट जाए तो टोटल ट्वेंटी सेवन मिनट्स में आपको स्पोर्टिंग करनी होती है। स्पोर्टिंग कॉपी आपको तब करने को दी जाती है जब आपकी मेन कॉपी का काम कंप्लीट हो चुका हो। उसके बाद जो आपका वाइवा है वो होता है पाँच नंबर का, और जो आपने प्रैक्टिकल फाइल या फिर रिकॉर्ड जो बनाया है वो भी कितने नंबर का होता है, फाइव मार्क्स का। इस तरह से अगर हम इन सारे जो मार्क्स हैं इनको टोटल करके देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन डिसेक्शन का कितने नंबर का हो गया? छः नंबर का। स्लाइड का हो गया चार नंबर का, तो छः और चार दस और चार चौदह और चार अट्ठारह, अट्ठारह और छः चौबीस, चौबीस और सोलह चालीस और पाँच पैंतालीस और पाँच पचास। इस तरह से हमारा जो क्वेश्चन है वो कितने नंबर का हो जाता है पेपर प्रैक्टिकल? पचास नंबर का। एक तो हमने ये पेपर देखा, एक सैंपल पेपर और डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि हमारे पास एक पेपर और है। जैसे कि इसमें सवाल दिया हुआ है पहला डिसेक्शन के लिए कि आपको एक एनिमल दिया हुआ है और आपको इसका रिप्रोडक्टिव सिस्टम एक्सपोज करना है, लेबल करना है, उसका नीट एंड क्लीन डायग्राम बनाना है, लेबल्ड किया हुआ डायग्राम आपने बनाया तो डायग्राम के जो स्ट्रक्चर होती है उनको आप लेबल करके बताइए कि ये है, ये स्ट्रक्चर ये है। ये छः नंबर का हो गया। फिर जो आपका सेकंड क्वेश्चन है कि आपको स्लाइड बनानी है, जैसे यहाँ पर मटेरियल, आपको मटेरियल का नाम नहीं बताया जाएगा, आपको मटेरियल दिया जाएगा। तो जैसे यहाँ पर जेम्यूल है, आपको जेम्यूल की स्लाइड बनानी है, परमानेंट स्लाइड बनाने का तरीका आपको पता ही होगा और उसका फिर आपको डायग्राम बनाना है। तीन नंबर स्लाइड बनाने के और एक नंबर आपको कॉपी में डायग्राम के साथ कमेंट्स लिखने का, तो टोटल चार नंबर का ये सवाल होगा। फिर क्वेश्चन नंबर थ्री जो दिया हुआ है इसके दो पार्ट हैं, ए और बी, चार और चार नंबर के होते हैं टोटल। तो पहला जैसे सवाल दिया हुआ है कि prepare a slide of the given material and identify giant chromosome, draw diagram and comment. तो आपको उस डायग्राम में लेबल करना है और उसके कमेंट आपको बताने हैं, लिखने हैं। इसी का जो पार्ट बी दिया हुआ है, identify male and female Drosophila. तो मेल और फीमेल ड्रोसोफिला के जो डिफरेंसेज होते हैं वो आपको लिखने हैं, उनके डायग्राम भी बनाने हैं। ये क्वेश्चन कितने नंबर का हो जाएगा? फोर मार्क्स का। उसके बाद डेवलपमेंटल बायोलॉजी से क्वेश्चन आएगा कि जैसे कि आपको कोई डेवलपमेंटल स्टेज दी गई है, आपको उसे आइडेंटिफाई करना है, उसके ऊपर कमेंट लिखने हैं, उसका डायग्राम भी बनाना है। और यहाँ पर वो क्या दिया हुआ है, जैसे कि फ्रॉग की ब्लास्टुला स्टेज, तो आपको फ्रॉग की ब्लास्टुला स्टेज का क्या लिखना है, सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन की ये क्या है, फ्रॉग की ब्लास्टुला स्टेज है। फिर आपको उसका डायग्राम बनाना है neat clean and well labelled, और उसके बाद फिर आपको उसके क्या लिखने हैं, कमेंट्स लिखने हैं। तो ये छः नंबर का सवाल हो जाएगा डेवलपमेंटल बायोलॉजी से। यहाँ पर आपका मेन कॉपी का काम हो जाता है कंप्लीट, और उसके बाद आपको जो सेकंड कॉपी मिलती है वो होती है स्पोर्टिंग कॉपी। स्पोर्टिंग कॉपी के बाहर आप लिखते भी हो, अपना सीट नंबर भी लिखते हो, स्पोर्टिंग कॉपी लिखते हो। और एक बात जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसे ध्यान से सुनना, जब आपको स्पोर्टिंग कॉपी दी जाती है तो बहुत सारे बच्चे उसमें टाइम वेस्ट करते हैं इधर उधर, इसलिए जब आपको कॉपी दी जाए तो सबसे पहले आप एक काम कर लें, आपके अंदर के जो पेज हैं आप इन पे लिख लें कि जैसे इस पेज पे लिख लिया कि स्पोर्ट वन, इस पे लिख लिया स्पोर्ट टू, ऐसे आप हर पेज पे लिख लें, टोटल आठ पेज पे लिख लें। ऊपर यहाँ पर आप हेडिंग लगा लें कि पहचान या फिर आइडेंटिफिकेशन। फिर आप यहाँ पर ये भी लिख लें कि दिया गया प्रादर्श या दिया गया इस जो हमारे पास जो स्पेसिमेन या स्लाइड या फिर इंस्ट्रूमेंट, फिर वो खाली जगह छोड़ दें है। इस तरह से आप लिख लें, क्योंकि जब आप स्पोर्टिंग करने जाओगे तो ये चीज़ आपको लिखनी पड़ेगी भी वहाँ पे, इसलिए उससे बढ़िया है कि आप पहले से ही लिख के रख लें। तो आप उस चीज़ को लिख लें और फिर ये लिखोगे तो आपको उसका टाइम बचेगा स्पोर्टिंग करते टाइम। तो आपने लिख लिया उसका कि आइडेंटिफिकेशन लिख लिया, फिर उसके कमेंट्स आप बाद में लिख सकते हैं। फिर आपका जैसे यहाँ पर हमने आठ स्पोर्ट कौन कौन से दिए हैं इनके बारे में डिस्कस करते हैं। जैसे युगलिना की स्लाइड होगी, प्लाज्मोडियम की स्लाइड होगी, स्पॉन्जिला की स्लाइड होगी, स्पेसिमेन में मैड्रीपोरा दिया हुआ है, फैसियोला की रेडिया स्टेज की जो लार्वा स्टेज है रेडिया वो स्लाइड दी हुई है, टीनिया दिया हुआ है, टीनिया की स्लाइड है ना, टीनिया की मैच्योर प्रोग्लोटिड की स्लाइड, स्पोर्टिंग में एस्केरिस और पेनेटुला। यहाँ पर और कुछ स्पेसिमेन भी दिए जा सकते हैं, स्लाइड दी जा सकती हैं, माइक्रोस्कोप दिए जा सकते हैं। और पाँच नंबर का हो जाएगा वाइवा और पाँच नंबर का हो जाएगा रिकॉर्ड। तो इस तरह से टोटल आपके फिफ्टी मार्क्स का क्या आता है, पेपर आता है। आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे कमेंट में ज़रूर पूछिए। धन्यवाद।